हेलो एवरीवन, आज हम सेवन्थ क्लास की हिंदी की कार्यपुस्तिका में अध्याय ग्यारह हैं, रहीम के दोहे में दिए गए प्रश्नों को अच्छे से हल करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में दिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आगे से जो मैं और वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और मेरी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो देखिए, एक बार शुरुआत करते हैं हम। यहाँ पर ये ग्यारहवां पाठ है रहीम के दोहे और इसका पहला क्वेश्चन है यहाँ कि नीचे दिए गए चित्र के आधार पर एक कहानी लिखो। कहानी के मुख्य पात्र होंगे एक बंदर, मुर्गा, पेड़ और लालची आदमी। जैसा कि यहाँ पर आप इन चित्र में इसमें देख भी रहे हैं, यहाँ देखिए आपको ये चित्र नज़र आ रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग एक कहानी जो है वो लिखनी है। तो इसमें हमने ये कहानी बनाई है कि एक बार एक आदमी था, वह बहुत लालची था। लोग उसको लालची नाम से पुकारते थे। एक बार उसने एक मुर्गे को पकड़ लिया और खाने के लिए अपने घर ले जाने लगा। उस मुर्गे का मित्र बंदर था। बंदर ने उस लालची आदमी से कहा कि आप मेरे मित्र को इस प्रकार खाने के लिए अपने घर न ले जाएं, मैं इसके बदले आपको पाँच किलो फल तोड़कर दे दूंगा। जब बंदर ने फल तोड़कर उस मुर्गे को दे दिए तब उसको और लालच हो गया। बंदर को गुस्सा आया, उसने वृक्ष पर चढ़कर फलों से उस आदमी की पिटाई कर दी और मुर्गे को छुड़वा लिया। तो ये कहानी थी। अब यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है कि इस कहानी का एक नाम भी लिखो। तो इस कहानी का नाम हो सकता है जैसे को तैसा। इसी तरह से यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यह है कि पाठ के दोहों में से एक जैसी आवाज़ वाले शब्द छांट कर लिखो। जैसे रीत मीत दे रखा है तो आपके पाठ में ही है एक जैसी आवाज़, जैसे यहाँ छांट कर लिखे हैं मोह छो पान सुजान मेह देह घबर गहरात बात। तो ये कुछ शब्द थे जो हमने लिख दिए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें कि तुम्हारी भाषा में इन महीनों को क्या क्या कहते हैं। तो ये महीना जैसे कि है श्रावण, इसको कहते हैं सावन। ज्येष्ठ इसको कहते हैं जेठ। ये है पौष यानी कि इसको बोलते हैं पोह। और ये आश्विन महीना है उसको आसोज आसोज बोलते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन इसमें कि रहीम ने सभी दोहों में कोई ना कोई तुलना की है। तुम नीचे दी गई सारणी में व्यवस्थित करके लिखो कि किसकी तुलना किससे की गई है। यहाँ पर इसमें दिया है किसकी तुलना और किससे तुलना की गई है, वो दोनों अलग अलग तालिका में दिए गए हैं। यहाँ पर आप उदाहरण देख सकते हैं कि सच्चे मित्र की तुलना मछली से की गई है, मतलबी मित्र की तुलना सरोवर के जल से, सज्जन पुरुषों की तुलना पेड़ और तालाब से की गई है। इसी तरह से यहाँ पर नेक्स्ट है कि खाली डींगे हाँकने वाले लोगों की तुलना यहाँ पर क्वार मास के बादलों से की गई है और मनुष्य के शरीर की तुलना धरती की गर्मी, सर्दी और वर्षा सहन करने से की गई है। अब इसी तरह यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों कि तुम अपने सबसे अच्छे दोस्तों के नाम लिखो, साथ ही यह भी बताओ कि वे ही तुम्हारे अच्छे दोस्त क्यों हैं। तो यहाँ पर बच्चों ये क्वेश्चन में आपको अपने अच्छे दोस्तों के नाम लिखना है। यहाँ पर अपने अच्छे दोस्तों के नाम लिखिए। जैसे मान लो आपके अच्छे दोस्त हैं, जैसे यहाँ पर उनके नाम आप लिख सकते हैं, जैसे शीला है, राधा है, मोहन है, सोहन है, जो भी आपके दोस्तों का नाम है, रिंकू, मोनू, टीनू, जो भी है आपको यहाँ पर लिख देना है। अब साथ ही यह है, इसने लिखा है कि वे तुम्हारे अच्छे दोस्त क्यों हैं। तो यहाँ नीचे दो तीन लाइनों में आपको ये भी लिखना है कि वो अच्छे दोस्त क्यों हैं, कि वो आपकी पढ़ाई में आपकी मदद करते हैं, आपके साथ अच्छे से बिहेव करते हैं, अच्छा व्यवहार करते हैं। इस तरह से आप उनके बारे में लिख सकते हैं कि हमेशा हमारी जो है वो मेरा दोस्त जो है मोहन है या सोहन है, इस तरह लिखने के बाद आप लिखिए कि वह जो है हमेशा मेरी सहायता करता है, स्कूल में भी हम साथ में रहते हैं, साथ ही बैठते हैं, पढ़ाई में भी जो मुझे समझ में नहीं आता वो मेरी सहायता करता है, मुझे अच्छे से समझाता है, उसके समझाने से मुझे समझ में आ जाता है। इस तरह से मेरे साथ वो खेलता है। तो इस तरह से जो भी है आपको यहाँ पर खुद ही लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि रहीम जी ने सभी दोहों में कहीं ना कहीं अपना नाम लिखा है। इस प्रकार दो ऐसे दोहे या रचना ढूंढकर लिखो जिसमें लेखक का नाम लिखा हो। तो यहाँ पर देखिए ये वाला दोहा जब हम देखते हैं, जो पहला दोहा है, पहले दोहे में क्या है, यहाँ दिया है कि कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती न काहू से बैर। तो यहाँ पर इसमें कबीरा शब्द जो है यहाँ पर आया है, ये देखिए कबीरा, यानी कि ये कबीर जी का दोहा है। जैसे रहीम जी के दोहे हैं उसमें रहीमन नाम लिखते हैं, तो इसी तरह से इस दोहे में जो है वो कबीरा दे रखा है। इसी तरह से जब हम दूसरा दोहा देखते हैं, यहाँ देखिए इस दूसरे दोहे में क्या है कि इसमें है रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानस चून। तो यहाँ पर इसमें रहीमन दिया गया है, है ना। यहाँ देखिए ये रहा रहीमन, तो ये रहीम जी का दोहा है। इस तरह से इन्होंने अपना नाम लिख रखा है यहाँ पर। अब आगे यहाँ नेक्स्ट में है कि यदि सभी पुराने कवि या लेखक अपना नाम दोहों या रचना में नहीं लिखते तो क्या होता, तो रचनाकार का पता नहीं चलता कि ये किसने लिखा है, ठीक है। अब इसी तरह से यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए भावार्थ को ध्यान से पढ़कर पाठ में से उन दोहों को छांट कर लिखो। इसमें है पानी और मछली दोनों ही हमेशा साथ साथ रहते हैं, परंतु जाल में फंसने पर पानी मछली को जाल में ही फंसा छोड़कर खुद झट से बाहर निकल जाता है। लेकिन जो मछली है वह जाल में फंसे होने पर भी अपने मित्र पानी से बिछुड़ने से दुखी होकर उससे मिलने के लिए छटपटाती ही रहती है, यहाँ तक कि अपनी जान दे देती है। सच्चे एवं वफादार मित्र मछली के समान होते हैं जो दगाबाज दोस्तों के लिए भी हमेशा चिंतित रहते हैं। तो अब इसने यहाँ पर कहा था कि इस भावार्थ को ध्यान से हमें पढ़ना है और कौन सा दोहा है इस पर फिट बैठता है वो हमें यहाँ पर लिखना था। तो हम यहाँ पर दोहा लिखेंगे कि जाल परे जल जात वही, तजी मीनन को मोह, रहीमन मछरी नीर को तऊ न छाड़ती छोह। अब इसी तरह से यहाँ पर नेक्स्ट जो है दिया है कि जब तुम्हारे पास बहुत अधिक धन संपत्ति है तब तो कई लोग अलग अलग तरीकों से रिश्तेदार व हितैषी बनकर आते रहते हैं, लेकिन जो लोग मुसीबत आने पर भी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ते हैं वे ही सच्चे मित्र और सही रूप से भला चाहने वाले होते हैं। बाकी तो केवल अपना मतलब निकालने के लिए ही तुम्हारे आगे पीछे घूमते रहते हैं। तो इसके ऊपर भी यहाँ पर जो है दोहा है। यहाँ देखिए ये जो दोहा दे रखा है कि कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपत्ति कसोटी जे कसे तेई साचे मीत। अब नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन है यहाँ पर कि यहाँ बॉक्स में कुछ शब्द लिखे गए हैं जो नीचे लिखे शब्दों के समान ही अर्थ वाले हैं। इन्हें छांट कर उनके सामने लिखो, साथ ही अर्थ का वाक्य में प्रयोग भी करो। तो यहाँ पर जो यहाँ आपको नज़र आ रहे हैं ये देखिए, ये गर्मी, शरीर, सज्जन, दोस्त, बादल, खोखला, ये वाले शब्द जो इसने कहा था कि बॉक्स में शब्द लिखे हैं जो नीचे लिखे हुए शब्द के समान ही अर्थ वाले हैं, तो इन्हें हमें छांटना है और उनके सामने लिखना है। अब यहाँ पर है जैसे इसने दिया है, ये देखिए देह का मतलब है शरीर, वाक्य बनाना है फिर अच्छी आदतों से शरीर स्वस्थ रहता है।
यहाँ पर जब हम ऊपर ये देखिए देह ये शरीर यहाँ से लिया गया है। अब इसी तरह से बादर है, यहाँ इनके अर्थ बताने हैं और इनका वाक्य लिखना है। बादर का मतलब होता है बादल और वाक्य है आज आसमान में बादल छाए हैं। सुजान का मतलब होता है सज्जन, वाक्य लिखेंगे सज्जन पुरुष के साथ रहना चाहिए। मीत यानी कि इसका अर्थ है दोस्त, मेरे सारे दोस्त बहुत नटखट हैं। घाम, घाम का मतलब होता है गर्मी, ठीक है। अब इस पे हम लिखेंगे कि आज बहुत तेज गर्मी है। थोथे, थोथे का मतलब होता है खोखले, खोखली बातों से कोई फ़ायदा नहीं। अब इसी तरह बस यही पाठ तो यहीं पर ख़त्म हो जाता है बच्चों, तो ये पाठ यहीं ख़त्म होता है। मैं फिर आपके लिए नई वीडियो लेकर आऊँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो बच्चों, ठीक है। तो हम फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।